Hey everyone, last Sunday की वीडियो में हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पे डिस्कशन शुरू किए थे कि कैसे आप सिर्फ 90 सेकंड में लोगों को अपनी तरफ अट्रैक्ट करके उनसे इजीली अपना काम करवा सकते हो। वेल, ये सारी बातें हमने निकोलस बुटमैन की लिखी हुई एक बहुत ही awesome book how to make people like you in 90 second से बताया हो। अब इस बुक में बताए गए हर एक लेसन को अच्छे से समझने के लिए हमने इस पूरी बुक को 3 पार्ट में डिवाइड किया था, सो that her part को हम अच्छे से समझ सके and at the same time हर एक पार्ट को मैं एकदम सिंपल वर्ड्स में आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर सकूं। पहले दो पार्ट जो कि मीटिंग और रैपर्ट मैंने ऑलरेडी पिछले संडे की वीडियो में बता चुका हूं, जिसे अगर आपने अभी तक नहीं देखे हो तो ऊपर निकलते आई बटन पे क्लिक करके या डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पे जाके आप वो वीडियो देख सकते हो। आज के इस वीडियो में हम उस बुक का थर्ड पार्ट डिस्कस करेंगे जो कि है कम्युनिकेशन, जो अपने ही आप में बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसलिए इस पे एक सेपरेट वीडियो बनाना बहुत जरूरी था। देखो, मोस्टली हम अपने फैमिली और फ्रेंड से बात करते हुए बहुत ही ज्यादा कंफर्टेबल फील करते हैं, लेकिन जैसे ही हम किसी नए इंसान से पहली बार मिलते हैं तो उनसे बात करते वक्त हम बहुत ही ज्यादा ऑकवर्ड, शाय और कभी कभार तो बहुत ही ज्यादा डरा हुआ फील करते हैं। वेल, आज के इस वीडियो में मैं जो भी कम्युनिकेशन TRICKS और टेक्निक्स आपके साथ शेयर करने वाला हूं, उसे अगर आप सीरियसली अपनी लाइफ में फॉलो करना शुरू कर दोगे तो किसी भी नए इंसान से पहली बार बात करते वक्त आपकी ये शाइनेस, डर और आपका ये ऑकवर्डनेस एकदम से दूर हो जाएगा और आप अपनी बातों से सिर्फ 90 सेकेंड्स में सामने वाले इंसान को इंप्रेस करके अपनी तरफ अट्रैक्ट कर सकोगे। इसलिए अगर आप एक प्रो लेवल टाइप वाले कम्युनिकेटर बनना चाहते हो, अपनी कम्युनिकेशन टिप्स को इंप्रूव करना चाहते हो और सामने वाले इंसान को 90 सेकंड्स में अपनी बातों से इंप्रेस करना चाहते हो, तो मेरे आज की इस वीडियो को कंटिन्यूसली एंड तक जरूर देखिए। So now let's begin. Trick number 1, open and close question. जब भी हम किसी नए इंसान से पहली बार मिलते हैं तो अपनी बातों को कुछ क्वेश्चंस पूछ के स्टार्ट करते हैं। अब क्वेश्चन की बात निकली है तो मोस्ट ऑफ the time दो टाइप के क्वेश्चन होते हैं, ओपन क्वेश्चन और क्लोज क्वेश्चन। अब अनफॉर्चुनेटली किसी भी नए इंसान से बात करते वक्त हम most of the time close question पूछते हैं, जिसकी वजह से हम सामने वाले इंसान के साथ ज्यादा देर तक कम्युनिकेट नहीं कर पाते। इसलिए अगर आप सामने वाले इंसान से ज्यादा कम्युनिकेट करना चाहते हो, अपनी कम्युनिकेशन को लंबा करना चाहते हो, उनके साथ एक स्ट्रॉन्ग रैपर्ट बिल्ड करना चाहते हो, तो आपको क्लोज की जगह ओपन क्वेश्चन पूछना चाहिए। सपोज करो आप अपने फ्रेंड के थ्रू एक न्यू पर्सन से मिलते हो, आप बोलते हो हाय, सामने से रिप्लाई आता है हेलो, मैं थर्ड ईयर बीकॉम में हूँ और तुम? मैं बीएससी कर रही हूँ। हो ग्रेट, thanks, चलो कुछ काम है, सी you later या बाय। पता है ये कम्युनिकेशन इतना जल्दी एंड क्यों हुआ? क्योंकि यहाँ बस क्लोज क्वेश्चन पूछे गए जिसके रिप्लाई में स्मॉल आंसर मिला और जिसकी वजह से सिचुएशन ऑकवर्ड हो गई और कम्युनिकेशन एंड हो गया।
आप सेम सिचुएशन रखते हैं लेकिन क्वेश्चन चेंज कर देते हैं। मैं बीकॉम कर रहा हूँ, मैं बीएससी, वाओ ग्रेट, वेल तुम्हें साइंस फील्ड में सबसे ज्यादा क्या पसंद है? या आप ये भी पूछ सकते हो कि तुम्हें कॉलेज लाइफ में क्या पसंद है, या आप ये भी पूछ सकते हो कि तुम्हारी राहुल से फ्रेंडशिप कैसे हुई। ये सब ओपन टाइप क्वेश्चंस के एग्जाम्पल है जिसका आंसर इंसान एक वर्ड में नहीं दे सकता है, उसे थोड़ा एक्सप्लेन करना पड़ेगा। लाइक मुझे कॉलेज लाइफ में फ्रेंड्स बनाना, लेक्चर बंक करके कैंटीन जाना, कॉलेज फेस्ट में पार्टिसिपेट करना बहुत पसंद है। ये सिंपल से एग्जांपल से आप समझ गए होंगे कि ओपन और क्लोज क्वेश्चन के बीच क्या डिफरेंस होता है और क्यों आपको हमेशा ओपन टाइप क्वेश्चन पूछना चाहिए सो that आप अपने कम्युनिकेशन को और भी ज्यादा लंबा बना सको। लेकिन अगर ओपन टाइप क्वेश्चन पूछने के बाद भी आपको प्रॉपर रिप्लाई नहीं मिल रहा है तो समझ जाओ कि सामने वाले इंसान को आपके अंदर इंटरेस्ट नहीं है और बेटर होगा कि एक जेंटलमैन की तरह आप खुद बाय बोल के वहां से चले जाओ। Trick number 2, threading. No doubt trick number 1 को फॉलो करके आप अपने कम्युनिकेशन को कंटिन्यू कर सकोगे, लेकिन अगर आप कंटिन्यूसली सामने वाले इंसान से क्वेश्चन पूछते रहोगे तो कुछ टाइम के बाद हो सकता है सामने वाला इंसान बहुत ही ज्यादा फ्रस्ट्रेटेड फील करने लगेगा और जिसकी वजह से फिर उसके नेचर में चेंज आने लगेगा और जिसकी वजह से शायद हो सकता है आप एक स्ट्रॉन्ग रैपर्ट बिल्ड ना कर सको। इसलिए स्ट्रॉन्ग रैपर्ट को बिल्ड करने के लिए आपको क्वेश्चन पूछने के साथ थ्रेडिंग टेक्निक का भी यूज करना होगा और इस थ्रेडिंग टेक्निक को यूज करने के लिए आपको सबसे पहले एक एक्टिव लिसनर बनना होगा। एक्टिव लिसनर मतलब आपको सामने वाले के आंसर के पीछे के इमोशन को अच्छे से समझना होगा और फिर अकॉर्डिंगली नेक्स्ट क्वेश्चन पूछना होगा। अगर पिछले एग्जांपल की बात करूं तो जब सामने वाले इंसान कहता है कि उसे कॉलेज फेस्ट पसंद है तो आप बोल सकते हो वाओ that's great, अच्छा बताओ तुम्हारे कॉलेज फेस्ट में कौन कौन से इवेंट्स होते हैं और तुम्हारा फेवरेट इवेंट कौन सा है। ऐसे क्वेश्चन पूछने से सामने वाले इंसान को फील होता है कि आप उससे अच्छे से सुन रहे हो और लोगों को ये चीज बहुत ज्यादा पसंद आती है जब कोई इंसान उन्हें अच्छे से सुनता है। सिंपल वर्ड्स में कहूं तो जब आप थ्रेडिंग टेक्निक का यूज करोगे तो आपको नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में इतना सोचना नहीं पड़ेगा, क्योंकि सामने वाले इंसान के आंसर में से आप कोई भी वर्ड सेलेक्ट करके अपना अगला क्वेश्चन पूछ के अपने कम्युनिकेशन को कंटिन्यू रख सकते हो। Trick number 3, question words. आप सामने वाले इंसान से एक स्ट्रॉन्ग रैपर्ट तभी बिल्ड कर सकते हो जब आप उनसे इमोशनली कनेक्ट होते हो और इंसान खुद को इमोशनली दूसरों से तभी कनेक्ट कर पाता है जब वो एकदम डेप्थ में अपनी बातों को सामने वाले इंसान को एक्सप्लेन करता है। अब एक्सप्लेनेटरी आंसर मिलने का बेस्ट टेक्निक है कि बात करते वक्त आप क्वेश्चन वर्ड यूज करो, जैसे कि क्यों, कैसे, कब, कहां एक्सेट्रा। एग्जाम्पल, तुम्हें क्यों ये सिटी इतना पसंद है, तुम कैसे अपने फ्री टाइम स्पेंड करते हो, तुम कब इस कंपनी में ज्वाइन हुए, तुम्हें कहाँ घूमना पसंद है। इस टाइप के क्वेश्चन से आपको बहुत इंटरेस्टिंग आंसर मिलते हैं, जिससे फिर आप थ्रेडिंग टेक्निक का यूज करके आगे अपने कम्युनिकेशन को कंटिन्यू कर सकते हो। एक और चीज करो कि ट्राई करो कि ये क्वेश्चन वर्ड पूछ के आप सामने वाले इंसान को एक कॉमन टॉपिक पे लेकर आ जाओ जिसमें आपका भी इंटरेस्ट हो, क्योंकि हमें उन टॉपिक पे बात करना बहुत पसंद होता है जिसमें हमारा भी इंटरेस्ट होता है और जिसमें सामने वाला भी इंसान बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टेड होता है। Trick number 4, talking in colours.
देखो, बहुत से लोगों में एक टैलेंट होता है कि वो बहुत सी फालतू बातें जो एक्चुअली में इतनी इंपॉर्टेंट नहीं होती है, लेकिन उसे इस वे में एक्सप्लेन करते हैं, इस वे में एक्सप्रेस करते हैं कि हम एक्चुअली में उनकी बातों में बहुत ज्यादा इंटरेस्ट लेने लगते हैं। वहीं ऐसे भी बहुत से लोग होते हैं जिनके पास बहुत सी इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट बातें होती है, लेकिन वो उस बातों को एकदम अच्छे से एक्सप्रेस नहीं करते, जिसकी वजह से हमें उनकी बातें सुनने में बहुत ही ज्यादा बोर फील होता है। रीजन, क्योंकि उनकी बातों में कलर्स मिसिंग होते हैं। एग्जाम्पल, सपोज करो आपके दो फ्रेंड ने Spiderman no way home movie देख के आए और आपने अभी तक वो मूवी नहीं देखी हो, इसलिए आप दोनों से मूवी का एक्सपीरियंस, उसकी स्टोरी पूछते हो। पहला दोस्त कुछ इस वे में बताता है, मूवी अच्छी थी यार, मतलब तीनों स्पाइडरमैन एक साथ आते हैं, सारे दुश्मन एक साथ होते हैं और डॉक्टर स्ट्रेंज का परफॉर्मेंस भी अच्छा था। वहीं दूसरा दोस्त सेम मूवी के एक्सपीरियंस को कुछ इस वे में एक्सप्लेन करता है, अरे बंटा क्या ऑसम मूवी थी यार, मतलब एक स्पाइडरमैन फाइट कर रहा है कि सडनली पहले पार्ट वाला पीटर पार्कर एंट्री लेता है और क्या एंट्री थी यार, ये सरप्राइज खत्म नहीं होता है कि तीसरा स्पाइडरमैन भी आ जाता है। और यार जब लगता है कि एक दुश्मन खत्म हुआ तभी दूसरा दुश्मन आ जाता है। बॉस क्या फिल्म बना है यार। अब आप बताओ कि आप कौन से दोस्त की बात सुनना पसंद करोगे। सिंपल वर्ड्स में कहूं तो अगर आप लोगों के साथ एक स्ट्रॉन्ग रैपर्ट बिल्ड करना चाहते हो, उनके साथ अपने कम्युनिकेशन को कंटिन्यू रखना चाहते हो, तो अपनी बातों में कलर ऐड करो, मतलब अपनी बातों को फुल इमोशंस और फीलिंग के साथ एक्सप्रेस करो, सो that सामने वाला इंसान भी आपकी बातों में बहुत ज्यादा इंटरेस्ट लेके आपकी तरफ अट्रैक्ट होने लगे। सो टू कंक्लूड, अगर आप बिना डरे सामने वाले इंसान से एकदम फ्रीली होकर बात करना चाहते हो तो आपको ये चार TRICKS फॉलो करना चाहिए। पहला, सामने वाले इंसान से हमेशा ओपन टाइप क्वेश्चन पूछो। दूसरा, एक एक्टिव लिसनर बनो और सो that सामने वाले इंसान की बातों को आप एकदम अच्छे से समझ सको और उसमें से कोई भी वर्ड सेलेक्ट करके आप अपने कम्युनिकेशन को कंटिन्यू रख सको। तीसरा, क्वेश्चन वर्ड यूज करो सो that आपको डेप्थ आंसर मिल सके। और चौथा, अपनी बातों में कलर्स को ऐड करो, मतलब अपनी बातों को फुल इमोशंस के साथ एक्सप्रेस करो सो that सामने वाला इंसान भी आपकी बातों को फील करके आपकी बातों में इंटरेस्ट ले सके और आपकी तरफ इजीली अट्रैक्ट हो सके। जैसा कि वीडियो के स्टार्ट में मैंने कहा कि ये अमेजिंग कम्युनिकेशन TRICKS मैंने आपको एक बहुत ही awesome book how to make people like you in 90 seconds से बताया हूं। अगर आपको ये वीडियो यूजफुल लगा हो तो इस वीडियो को अपने व्हाट्सएप ग्रुप में दूसरों के साथ जरूर शेयर करें सो that वो भी इन TRICKS को फॉलो करके अपनी कम्युनिकेशन TRICKS को बेटर बना सके। अभी के लिए अगर आपको इस वीडियो से कुछ नया सीखने को मिला हो, जो I am sure मिला ही होगा, तो इस वीडियो को जरूर लाइक करो। कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताओ कि कम्युनिकेशन करते वक्त आप इसमें से कौन सी ट्रिक को फॉलो करते हो। सेल्फ एजुकेशन और बुक रीडिंग की हैबिट को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाना मेरा मिशन है, तो मुझे मेरे इस मिशन में सपोर्ट करने के लिए मेरे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और उस बेल आइकन पे भी क्लिक करें। And finally, thanks for watching.